अमेरिका के पुर्व रास्ट पती डुनाल ट्रम्प ने पूरे दो साल बाद 17 मार्च यानी शुक्रवार को फेस्बुक और यूट्यूब अकाउंट पर एक पोस्ट किया जिससे ये पता चलता है कि यूएस कैपिटल हिंसा के बाद उनके अकाउंट पर लगे प्रतिभंध को शुक्रवार को खटा दिया गया था जाहिर सी बात है कि बैन हटते ही उनका फेस्बुक और यूट्यूब अकाउंट चालू हो गया दरसल दो साल पहले अमेरिका के रास्ट पती पद को गवाने के बाद उनके समर्थ को दौारा छे जनवरी साल दो हजार एकिस को यूएस कैपिटल पर धावा बोल दिया गया था इसके बाद से ही उनके खिलाफ कई सोशल मीडिया प्लाटपॉम को बैन कर दिया गया बीते कई सालों से डौनाल ट्रॉम्प के ट्विटर, फेस्बुक, यूट्यूब जैसे सोशल मीडिया अकाउंट पर बैन लगा हुआ था लेकिन एक बार फिर ट्रॉम्प की इन सोशल मीडिया अकाउंट पर वापसी हो गई है साथ ही अमेरिका के पुर्वरास्ट पती डौनाल ट्रॉम्प ने खुद ही अपने लौटने की जानकारी एक पोस्ट के जरिये दी जिसमें उन्होंने लिखा मैं वापस लौट आया हूँ ट्रॉम्प ने एक 12 सेकंड का वीडियो क्लिप भी शेयर किया है जिसमें वो अपने चाहने वालों से ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि माफ करें आपको काफी इंतजार करना पड़ा दरसाल ये बहुत कम लोग जानते हैं कि सोशल मीडिया पर ट्रॉम्प की इसी लोक्रियता को उनके अमेरिकी रास्टपती रहने की वज़ा भी माना जाता है